Hello my YouTube family, hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैं आप लोग का सिकंदर सलमानी लेके आया आप लोग के लिए एक और बहुत ही ब्यूटीफुल सी हेयर स्टाइलिंग। सो दोस्तों ये बहुत ही अमेजिंग हेयर स्टाइलिंग होने वाली है और उसको भी मैं बहुत डिटेल में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों आज की ब्यूटीफुल हेयर स्टाइलिंग शुरू करते हैं। सो दोस्तों एक बार आप लोग बाल देख लो, ये बिना टेक्सचराइजिंग के बाल हैं, आप देख सकते हैं कैसे लगते हैं बिना टेक्सचराइजिंग के बाल। अब ये हैं टेक्सचराइजिंग के बाद। तो दोस्तों आप देख सकते हो कितना डिफरेंस आ जाता है। तो टेक्सचराइजिंग बहुत ज़रूरी होती है हेयर स्टाइलिंग के लिए। कुछ भी आप बना रहे हो, बाउंस और डेंस देख सकते हो आप। आप फटाफट से आप सेक्शनिंग भी देख लीजिए। ये मैंने ईयर टू ईयर सेक्शन निकाला है और इसके बाद मैंने ऊपर की साइड से अपना पफ के लिए एक सेक्शन अलग कर लिया है। जल्दी से मैंने ऑक्सीपिटल बोन के ऊपर अपनी पोनी बना लेनी है। ये बहुत टाइट सी अच्छी सी पोनी बनानी है आपने और आप देख सकते हो टेक्सचराइजिंग का कितना नीट वर्क हो रहा है। अब फटाफट से हम लोग पफ बना लेते हैं। सो दोस्तों इस पफ के अंदर मैं आपको स्टफिंग लगाना भी बताने वाला हूँ। स्टफिंग आप कैसे लगा सकते हो, बहुत ही आसान तरीका है। मैंने दो लेयर के ऊपर जल्दी से बैक कोमिंग करी और बैक कोमिंग करने के बाद उसके ऊपर मैंने ये रखा डोनट और डोनट को मैं जूड़ा पिन से नीचे की तरफ से सहारा लेते हुए लॉक कर रहा हूँ। ये दोनों साइड से इसी तरीके से आपने लॉक करना है। और ये जो पूरा पफ है मैं पोनी के ऊपर ही लॉक करने वाला हूँ, यानी कि जो नीचे लो बेस्ड मैंने पोनी बनाई है ये पूरा पफ वहीं पर लॉक होगा। और इससे क्या होगा, आपका पफ का पफ बन जाएगा और बहुत ही ज़्यादा मजबूती रहेगी। अगर आप इसके ऊपर चुन्नी भी टक करोगे तो वो चुन्नी भी बहुत अच्छे से टक हो जाएगी। अब मैं इसको छुपा लूँगा फटाफट से लास्ट लेयर को बैक कोमिंग करते हुए। अब ये लास्ट लेयर, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है कि लास्ट लेयर को ज़्यादा बैक कोमिंग नहीं करनी होती, हल्की सी बैक कोमिंग करके और उसको फटाफट से हम लोग अब नीट कर लेंगे। ये मैंने जल्दी से नीट कर लिया। तो दोस्तों नीट करके अब हम इसको बिल्कुल लो पोनी के ऊपर लॉक कर रहे हैं। यहाँ पे भी मैं जूड़ा पिन ही यूज़ कर रहा हूँ, बड़े वाले जूड़ा पिन से मैं इसको अच्छे से टाइटली लॉक करूँगा। वैसे तो ये बेस के अंदर आ जाएंगे सारे पिन्स, इसीलिए यहाँ मैं कम पिन लगा रहा हूँ। आप चाहो तो ज़्यादा भी लगा सकते हो, बट ये अभी मेरे को पूरा ढक देना है तो इसीलिए मैं दो या तीन चार पिन से इसको फटाफट से लॉक कर रहा हूँ। अब बारी हमारे फ्रंट की। फ्रंट पे आपने एक एक लेयर उठानी है और रूट्स में बहुत ही माइल्ड सी बैक कोमिंग करनी है। और बिल्कुल मैंने मिडल पार्टिंग करी है, एग्जैक्ट मिडल पार्टिंग करी है और उसके ऊपर फटाफट से मैंने बैक कोमिंग करके इसको नीट कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैं स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ अपना वही शॉर्ट्सकॉफ का Taft six level hold hair spray use कर रहा हूँ। और दोस्तों इसको अच्छे से लगाना है और इस तरीके से फटाफट से नीट करेंगे और इसी तरीके से सेम मैं अदर साइड से लॉक करूँगा, यानी फ्रंट से मैं जो इनको लुक दे रहा हूँ वो मैं पेस्टेड लुक दे रहा हूँ जो बहुत ही अच्छी लगती है इस तरीके के ओकेजन पे, क्योंकि ये जो मेरी क्लाइंट हैं और इन क्लाइंट के जो आज ओकेजन है वो है ब्राइडल, यानी कि आज इनका ब्राइडल है। और मैं आज जो आपको सिखा रहा हूँ ये बहुत ही अमेजिंग सा bridal hair do सिखा रहा हूँ, जिसके अंदर हम थोड़ा डिफरेंट चीज़ प्ले करने वाले हैं, पीछे की साइड भी और आगे की साइड भी। तो आगे की साइड जो मैं प्ले करूँगा वो आप देखोगे एंड में, क्योंकि वो मैंने इसमें दिखाया नहीं है। अगर आप चाहोगे तो मैं उसके ऊपर भी प्रॉपर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। तो फटाफट से दूसरी साइड भी मैं जल्दी से बैक कोमिंग कर रहा हूँ और इसी तरीके से बैक कोमिंग करके दूसरी साइड से भी मैं स्प्रे करते हुए नीट करते हुए। दोस्तों जब भी आप ऐसे कुछ bridal hair do कर रहे हो तो फ्रंट बहुत अच्छे से नीट करना चाहिए, एक एक लेयर को अच्छे से कनेक्ट करते हुए लेके जाना चाहिए। स्पेशली हेयर लाइन को बहुत अच्छे से क्लीन करना है सो that आपका bridal hair do बहुत ही अच्छा लगे, क्योंकि ब्राइडल के अंदर हम, हमने एक एक बाल को अच्छे से नीट इसलिए करना है सो that client आपके बालों की वजह से परेशान ना हो, क्योंकि पहले ही वो ब्राइडल के दौरान बहुत कुछ कैरी कर रही होती हैं, तो बाल को बहुत अच्छे से लॉक कर दें। अब अगर आप लोग टीका लगाना यानी माथा पट्टी लगाना सीखना चाहते हो तो ये बेस्ट तरीका है। आपने, मैंने कुछ नहीं करा है अभी, कहीं पे भी लॉक नहीं करा है, सिर्फ मैंने जल्दी से इसकी बेस को पकड़ा हुआ है, यानी कि जो मैंने मिडल चेन पकड़ी हुई है इसकी, ये मिडल चेन को आप अच्छे से लॉक कर दो, आपका पूरा का पूरा टीका टिक जाता है इसी से ही। तो यहाँ मैंने बंजी को बनाया है, बंजी आपको लोगों को मैंने सिखा रखी है और मैंने इसके ऊपर शॉर्ट भी बनाया हुआ है, आप शॉर्ट्स में जाके हमारे सीख सकते हो बंजी कैसे बनाएं। और इसको मैं बंजी से बना के एकदम एग्जैक्ट लाइन यानी गाइडलाइन पे लाऊंगा। और वो गाइडलाइन क्या होती है कि बिंदी वाला जो एरिया होता है, जो बिंदी वाला एरिया होता है वो हमें छोड़ना होता है और टीके को उतना ही ऊपर रखना होता है। ध्यान रहे दोस्तों, अगर टीका बड़ा भी है तब भी आप थोड़ा ऊपर की तरफ ही रखें और आपकी बिंदी वाला जो स्पेस है वो बचना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे क्या लगती है बिंदी, उससे आपको गाइडलाइन मिल जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ बिंदी लगेगी और अभी मैंने दोनों साइड से नॉर्मल लॉक किया हुआ है और जो ऊपर वाली चेन है वो भी ऐसे ही है, मतलब आपने मिडल चेन को अच्छे से पकड़ के खींच लिया है तो आपका पूरा का पूरा माथा पट्टी जो टीका होता है वो सेट हो जाता है, लॉक हो जाता है। आप लोग इसी तरीके से लॉक करेंगे और आप मेरे लॉक भी देख सकते हो, मैं बहुत हाइडिंग में और बहुत ही कभी-कभी क्या होता है बाद में ही टीके को लगाते हैं तो उसके पिन को हाइड करना होता है, उसकी रबड़ बैंड को हाइड करना होता है। आप देख सकते हो मैंने इनको अच्छे से हाइड भी कर दिया। बहुत सी बारी क्या होता है कि हम लगाते हैं, हम डर जाते हैं, अब क्या यार ये दिखेगा, आप कैसे करें कैसे करें। तो आप देख सकते हैं मैंने इसकी जो ऊपर से जितनी भी लाइन देख, सो ऊपर से जितना भी हमारा गैप दिख रहा था, स्पेस दिख रहा था, वो सब मैंने कवर कर दिया और स्प्रे से कर दिया इसको अच्छे से लॉक। तो आप देख सकते हैं सिर्फ एक चीज़ को लॉक किया और पूरी की पूरी माथा जो अपनी माथा पट्टी होती है वो प्रॉपर लॉक हो जाती है। तो दोस्तों इसी तरीके से आपने, अब मैं साइड में भी अगर आप पिनअप करूँगा तो देख सकते हैं आपने नीचे मैंने साइड में पिनअप किया है और ये पिनअप को भी मैं हाइड कर दूँगा बालों से ही। ये देखिए ऐसे ही मैं अदर साइड से कर दूंगा। तो क्या होता है पिन नहीं दिखता और जो हमारे जूड़ा है उसकी चेन दिखती है, तो हल्का फुल्का दिखता है, वो चलता है। तो इसी तरीके से आपने अब जो मैंने ऊपर से साइड से बाल लिए थे उनकी एक लेयर को मैंने बैककॉम्बिंग करके स्प्रे करके इसको कर लूँगा जल्दी से हार्ड। और इसको हार्ड करके क्या करने वाला हूँ मैं, पोनी के ऊपर रैप। अब इसे पोनी के ऊपर रैप करने का लॉजिक क्या है कि मुझे एक चाहिए बेस, और मैं इस यहाँ पे स्टफिंग से बेस नहीं बना सकता क्योंकि मैं इसके ऊपर एक चीज़ अप्लाई करने वाला हूँ जिसके लिए उसका जो नीचे का बेस है वो बहुत सॉफ्ट होना चाहिए। अगर आपने स्टफिंग लगा के बेस बनाया, उसके ऊपर ये रोज़ और ये चीज़ लगाई है तो समझ लो आपके ये सब टूट सकते हैं, ख़राब भी हो सकते हैं। तो बेस नीचे से सॉफ्ट होना चाहिए। आप देख सकते हो मैं फ्लावर्स को काटना भी बता रहा हूँ कितने दूर से काटना चाहिए। और एक और चीज़ आप देख सकते हो कि मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि जब भी आप फ्लावर्स मंगाएं क्लाइंट के लिए, उसके ब्राइडल में लगाने के लिए, तो फ्लावर्स आप छोटे मंगाएं, उनकी डंडी सॉफ्ट होती है जिसमें आपका ईजिली टकिंग हो जाती है, पिनअप हो जाता है। पतली होती हैं तो पिनअप भी बहुत अच्छे से हो जाता है। इस तरीके से काट लें अच्छे से। अब यहाँ लगा कैसे रहा हूँ आप देख सकते हो। पहले मैंने मिड में एक फ्लावर लगाया, इसी की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए मैं इधर से इधर साइड लगाऊंगा, फिर अदर साइड लगाऊंगा। यहाँ जो मैं लॉक कर रहा हूँ जूड़ा पिन और बड़े वाले बॉब पिन से लॉक कर रहा हूँ। तो इस चीज़ का आपने बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि बॉब पिन और जूड़ा पिन से इसको अच्छे से लॉक कर लें, टाइटली लॉक कर लें। और यहाँ जो मैं फ्लावर यूज़ कर रहा हूँ, मैं थोड़े कम क्वान्टिटी में फ्लावर लॉक यूज़ कर रहा हूँ, मगर आप चाहें तो ज़्यादा भी फ्लावर लगा सकते हो, बट मेरे को था कि मैं दो चीज़ यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे को फ्लावर्स कम लगाने थे। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से अपने फ्लावर्स प्लेस कर लिए हैं और इन्हें टाइट से मजबूत कर दिया है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से मजबूत हो गए। अब मैं यहाँ लगाऊंगा एक फ्लावर के बाद, अब यहाँ लगा रहे हैं हम बेबी ब्रेथ फ्लावर। इन्हें बेबी ब्रेथ फ्लावर बोला जाता है और इसको आप अपने अच्छे तरीके से तोड़ के इनके बंच बनाने हैं। आप देख सकते हैं इनके बंच में कैसे बना रहा हूँ। इस तरीके से बंच बनाएंगे और इनकी जो एक्स्ट्रा डंडी है उन्हें हम सीजर से कट कर देंगे। और इनविजिबल पिन के साथ मैंने इनविजिबल पिन से इसको बना दिया और ये ईजिली देखो टक भी हो जाता है, क्योंकि नीचे अच्छा बेस बना हुआ है ना। आप ये देख सकते हैं, मैं ये कट कर दूंगा एक्स्ट्रा और नीचे अच्छा बेस बना हुआ है, बेस पे जाके ये ऐसे टक हो जाएंगे। और इससे क्या होगा, जितनी भी खाली जगह थी मेरी फ्लावर्स के बाद वो सब स्पेस भर जाएगा और ये एक बहुत ही क्रिएटिव लुक देखने लगता है। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी जब आप इस तरीके से बनाओगे और अपने क्लाइंट को थोड़ा डिफरेंट लुक करके दे सकते हो आप। इन फ्लावर्स का और बेबी ब्रेथ फ्लावर्स का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होता है, यानी रोज़ का और इन फ्लावर्स का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होता है। आप देख सकते हैं मैंने नीचे से अच्छे से फिलिंग कर दी है, साइड्स में भी मैं अच्छे से फिल कर दूंगा ये। तो इसी तरीके से बनाया मैंने। अब मैं जो यहाँ बना रहा हूँ इसको हम बोलते हैं four plates chain look choti, यानी जो चेन वाला इफेक्ट होता है वो यहाँ क्रिएट होगा इस चोटी से। आप एक एक करके देखिएगा, मैं सिर्फ अवॉइड करूँगा एक लेयर को और नीचे से उठाऊंगा एक लेयर को। अब मैं उसको अवॉइड करूँगा, इसको मैं साइड कर दूंगा। अब मैंने उस वाले को उठाना है। तो ये प्रोसेस आप बार बार रिपीट करके देखिएगा तो ये आपको चोटी बनानी आ जाएगी। और ये चोटी बहुत अमेजिंग लगती है इस तरीके के bridal hair do के अंदर। तो इस तरीके से मैं बनाता हुआ जाऊंगा और देख रहे हैं आप ये चैन वाला लुक दे रही है, जैसे चैन होती है ना एक के अंदर एक डली हुई, बिल्कुल वही इफेक्ट आता है। और इसके अंदर भी हम एक और चीज़ यूज़ करने वाले हैं, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा एक एक करके। बट अभी आप ये ब्रेड्स अच्छे से देखिएगा और देखो नीट काम होता है, और अगर टेक्सचराइजिंग अच्छी होती है तो कितना नीटली वर्क होता है और रिजल्ट्स कितने अमेजिंग आते हैं। आप देख सकते हैं बालों में डेंसिटी कितनी अच्छे से दिख रही है। और ये मेरी ऑलमोस्ट चोटी कंप्लीट हो गई है। मैं आपको पूरी कंप्लीट करके एक बार आपको दिखाता हूँ कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। सो, आपने बस हल्के हाथों से इसको बनाना है, बिल्कुल भी टाइट हाथ नहीं रखने, टाइट चोटी नहीं बनाते कभी भी, क्योंकि हम बालों के अंदर क्रिएटिविटी कर रहे हैं तो इसको छोड़ना नहीं है ऐसे ही। तो इसीलिए आप थोड़ी लूज़ चोटी बनाएं ताकि आप उसमें कुछ प्ले कर सकें। नीचे मैंने रबड़ बैंड लगा दी और अब मैं इसको थोड़ा सा बालों को स्ट्रेच करके इसमें बाउंस क्रिएट कर रहा हूँ, थ्री डी क्रिएट कर रहा हूँ। ये एक ऑप्शनल है, आप चाहो अगर बालों में डेंसिटी ज़्यादा है तो आप ये प्रोसेस ना करें, मगर वैसे अगर कर लो तो ये बहुत अच्छे लगता है। ये जो ब्रेड है ये और भी क्रिएटिव हो जाती है और बहुत ही अलग लगती है। तो आप देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही है हमारी ब्रेड। अब इसके बाद हम लोग इसके अंदर एक बहुत ही अच्छी चीज़ करने वाले हैं, वो मैं अब आपको दिखाऊंगा। ये एक बार आप अच्छे से इस पर स्प्रे कर दें स्प्रे करने के बाद अपने थ्री को अच्छे से नीट कर लें, थ्री को अच्छे से लॉक कर लें। ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप थ्री को अच्छे से क्लीन करते टाइम स्प्रे करें सो that आपकी जो थ्री है वो अच्छे से सेफ हो जाए और लॉक हो जाए। बस हल्का हल्का खींच दिया है हमने। सो अच्छे से मैसी कर लिया है। अब मैं यहाँ जो यूज़ कर रहा हूँ इसको हम बोलते हैं गोटा। तो गोटे से हम लोग क्या करेंगे, जितना भी ब्रेड बनाया है उसके जो डिस्टेंस बचे हैं उसके ऊपर हम इसे रैप करने वाले हैं। और बहुत ही आसान तरीका है, सिर्फ आपने इस तरीके से लेके जाना है नीचे की तरफ और उसे ऑपोजिट साइड से लेके आना है और नीचे की तरफ ले जाके इसके अंदर आपने एक नॉट बनानी है। नॉट को अच्छे से टाइट करना है। आप देख सकते हो मैं नीचे की तरफ इसे नॉट दे रहा हूँ और नॉट को अच्छे से टाइट करूँगा। अभी आप देखिएगा ये इसे जितना अच्छे से खींच सकते हैं, खींचने से क्या होता है ऊपर वाली ब्रेड की साइड बाउंस भी आ जाता है और ये देखने में बहुत ब्यूटीफुल लगता है। और जितना भी एक्स्ट्रा होगा मैं उसे कट कर दूंगा। मैं डबल नोट दे रहा हूँ। डबल नोट करने से क्या होगा, ये खुलेगा नहीं, निकलेगा नहीं, और जितना भी एक्स्ट्रा होगा उसे हटा दूंगा और हमारी स्टाइलिंग कंप्लीट। इसी तरीके से मैंने पूरे में लगाया है, आप भी इसी तरीके से लगा लें। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रही है स्टाइलिंग, तो इसे बना के ज़रूर भेजेगा, हमें बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों अगर इसमें कुछ भी नया सीखा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये बहुत ट्रेंडिंग हेयर स्टाइलिंग है, इसीलिए मैंने आपको ये सिखाई है। तो चलो दोस्तों मैं चलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, तब तक अपना ध्यान रखना। Love you all, take care, bye bye.